क्या कभी आपने इस बारे में सोचा है कि आखिर सरकार एक ही झटके में कैसे internet सेवाओं को बंद कर देती है? अगर नहीं तो आज हम आपको इसी बारे में बताने जा रहे हैं। internet आने के बाद दुनिया भर में एक क्रांतिकारी बदलाव देखने को मिला है। इसने हर एक क्षेत्र को प्रभावित करने का काम किया है। आज के समय बिजनेस, एजुकेशन, गवर्नेंस से लेकर हर एक क्षेत्र में internet का उपयोग किया जा रहा है। एक तरफ internet आने के बाद जहां दुनिया के विभिन्न देशों में सकारात्मक बदलाव देखने को मिले हैं, वहीं इसके कई दुरुपयोग भी समय समय पर सामने निकलकर आते रहे हैं। अक्सर देखने को मिलता है कि देश में हिंसात्मक झड़पों, सांप्रदायिक दंगों को फैलाने में internet का उपयोग लिया जाता है। internet के माध्यम से फेक न्यूज का प्रचार प्रसार करके लोगों के मन में वास्तविकता से अलग तस्वीर बना दी जाती है। ऐसे में लोग उत्तेजना में आकर कई बार गलत कदम उठा लेते हैं। ऐसे में कई क्षेत्रों में जब सांप्रदायिक दंगे, हिंसात्मक झड़पें या राजनीतिक तनाव होता है, इस स्थिति में सरकार कानून व्यवस्था को बनाए रखने के लिए उस खास इलाके में internet सेवाओं को बंद कर देती है। आप में से कई लोगों ने वाईफाई राउटर का इस्तेमाल जरूर किया होगा। वाईफाई राउटर के जरिए वाईफाई के सिग्नल को दूर-दूर तक पहुंचाया जाता है। वाईफाई राउटर जब तक ऑन रहता है, तब तक उसके जरिए हमें internet सेवाओं का लाभ मिलता रहता है। वहीं जब हम वाईफाई राउटर को बंद कर देते हैं, उसी समय internet भी बंद हो जाता है। ठीक इसी तरह आपके स्मार्टफोन में internet के लिए मोबाइल टावर भी कुछ-कुछ वाईफाई राउटर की तरह काम करता है। सरकार को जब internet सेवाओं को बंद करना होता है, ऐसे में वह या तो मोबाइल टावर को ही बंद कर देती है। इसके अलावा वह आईएसपी को आदेश देकर internet सेवाओं को बंद करवा देती है।